हेलो स्टूडेंट्स, चलिए तो इस कहानी को हम समझते हैं। एक बूढ़ी औरत होती है, जैसे कि आप तस्वीर में देख सकते हो, ये जो है रास्ते में चलते हुए गिर जाती है, तो वो वहीं पर बैठी हुई रहती है रास्ते के अंदर। तो इसी तरह बहुत सारे जो लोग हैं उसके आसपास से मतलब बाजू से गुजर रहे थे। इसी तरह वहां पर एक आदमी आता है, वो जो है पहला आदमी होता है जो कहता है उसको कि अरे बूढ़ी औरत, तुम यहाँ क्या कर रही हो, एक तरफ हो जाओ। तो बूढ़ी औरत कहती है मैं यहाँ पर गिर गई हूँ, मैं खड़े हो नहीं सकती, मेहरबानी करके मेरी आप मदद कर दो। इस पर वो जो पहला आदमी है वो कहता है कि मेरे पास वक्त नहीं है, मैं बहुत जल्दी में हूँ। इस पर बूढ़ी औरत कहती है तुम कहाँ जा रहे हो? तो वो जो आदमी है वो कहता है कि मैं टाउन हॉल जा रहा हूँ, यानी शहर के जो हॉल है वहां पर जा रहा हूँ। आज हमारे शहर के सबसे बेहतरीन इंसान का जो है मेयर आज इंतखाब करने वाला है। इस तरह वो वहां से आगे चला जाता है। उसके बाद में वहां पर एक जवान लड़की आती है, वो भी ऐसी कहती है अरे बूढ़ी औरत एक तरफ हो जाओ। तो बूढ़ी औरत फिर से कहती है कि मैं गिर गई हूँ, मैं उठ नहीं सकती, मेहरबानी करके आप मेरी मदद करो। इस पर वो जवान लड़की कहती है मैं तुम्हें हाथ नहीं लगाऊंगी, तुम कितनी गंदी और बूढ़ी हो। मैंने आज मेरे सबसे बेहतरीन कपड़े पहने हैं और मैं अपने शहर की सबसे बेहतरीन इंसान बनना चाहती हूँ। इस तरह वो भी आगे चली जाती है, बूढ़ी की मगर मदद नहीं करती। उसके बाद में एक ताकतवर इंसान वहां पर आता है। उसके बाद एक ताकतवर आदमी वहां पर आता है और वो वही कहता है फिर से, अरे बूढ़ी औरत तुम यहाँ क्या कर रही हो, एक तरफ हो जाओ। फिर से बूढ़ी औरत अपनी मदद के लिए पुकार लगाती है और कहती है कि मैं उठ नहीं सकती, मेहरबानी करके तुम मेरी मदद कर दो। इस पर वो जवान आदमी गुस्सा होकर कहता है कि मैं तुम्हारा नौकर नहीं, मुझे मत बताओ मुझे क्या करना चाहिए, मैं बहुत जल्दी में हूँ। इस तरह वो ये कहकर चला जाता है वहां से। उसके बाद वहां पर एक जो है अमीर औरत बुढ़िया के पास से गुजर रही थी, तो फिर से बुढ़िया को कहती है अरे बुढ़िया तुम यहाँ क्या कर रही हो, एक तरफ हो जाओ। तो फिर से बूढ़ी औरत मदद के लिए कहती है और बोलती है कि मैं उठ नहीं सकती, तुम मेरी मदद कर दो। वो अमीर औरत कहती है क्या तुम्हें नहीं पता मैं कौन हूँ, जाओ किसी और से मदद मांग लो। और इस तरह वो भी वहां से चली जाती है। इस तरह वो भी वहां से चली जाती है। उसके बाद में एक छोटा सा वो जो है लड़का वहां पर आता है और वो कहता है हेलो बूढ़ी औरत, तुम यहाँ पर क्यों बैठी हो? तो बूढ़ी औरत कहती है मैं रास्ते में गिर गई हूँ, प्लीज मेरी मदद करो। तो लड़का कहता है, क्या मैं तुम्हारी मदद करूं? और इस तरह वो बूढ़ी औरत का हाथ पकड़ के उसे खड़ा करता है और पूछता है, आप कहाँ जाना चाहते हो? बूढ़ी औरत कहती है, क्या तुम मुझे टाउन हॉल लेके चलोगे? इस पर लड़का कहता है, जी हाँ जरूर। और वो दोनों साथ में टाउन हॉल की तरफ चले जाते हैं। जैसे ही वो दोनों लोग हॉल में पहुंचते हैं तो वहां पर जो आदमी उनको पहले मिला, जो ताकतवर आदमी उनको पहले मिला था, वो देखता है और कहता है, अरे वो देखो, वो बूढ़ी औरत यहाँ आ गई है। उसके बाद में जो अमीर औरत थी वो कहती है, वो यहाँ पर क्यों आई है? इस पर जो पहला आदमी था वो ये कहता है कि मेयर कहाँ पर है, वो अब तक नहीं आए यहाँ पर। इन सब बातों के बीच में जो वो जवान औरत थी या जवान लड़की थी वो कहती है कि मुझे पता है जो मेयर है वो मुझे ही बेस्ट यानी बेहतरीन इंसान का खिताब देंगे। इस पर वो जो ताकतवर आदमी था वो कहता है, नहीं नहीं, सबसे बेहतरीन इंसान के लिए मेयर मेरा इंतखाब करेंगे। सब लोग झगड़ रहे हैं, नहीं मैं बेस्ट हूँ, मैं बेस्ट हूँ, मैं बेहतरीन हूँ, सबसे अच्छा अवार्ड मुझे मिलेगा, मुझे सिलेक्ट करेंगे, तुमको नहीं करेंगे, तुम खराब हो, मैं अच्छा हूँ, तुम खराब हो, मैं अच्छा हूँ। सब इस तरह झगड़ रहे थे। इन सब आवाजों के बीच में जो बूढ़ी औरत थी वो आवाज देती थी, साइलेंस, खामोश, तुम सब गलत हो। फिर सबके सब स्टेज पे एक देखते हैं और कहते हैं, अरे ये तो लेडी मेयर है, यानी मेयर है, क्योंकि जो बूढ़ी होती है वही मेयर होती है। वो बूढ़ी औरत का लिबास पहन के रास्ते पे गिर जाती है। क्यों? क्योंकि वो सबका इम्तिहान ले रही थी। इस तरह वो बूढ़ी औरत कहती है कि तुम सब मेरे इम्तिहान में नाकामयाब हो गए हो, तुम में से कोई भी एक बेचारी बूढ़ी औरत की मदद करने के लिए तैयार नहीं था, मगर सिर्फ एक इंसान ने उस बूढ़ी औरत की मदद की। और बूढ़ी औरत कहती है, चलो आ जाओ मेरे प्यारे बच्चे, और उस लड़के को स्टेज पर बुलाती है और फिर उससे वो जो बेहतरीन इंसान का जो खिताब था, जो ताज था, वो पहनाती है और कहती है कि ये देखो, ये है हमारे शहर का सबसे बेहतरीन इंसान।